हे दोस्तों, इन्वेस्टिंग का कमांडो इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का दिल से स्वागत करता हूँ। आप ऐसे ही पूरे वीडियो देखा करिए और आपको जितने भी नॉलेज चाहिए ऐसे कमेंट में बताया करिए। अभी एक मेरे दोस्त ने कमेंट में पूछा है कि Ashok Leyland के बारे में सर इन्फॉर्मेशन बताइए और उसके बारे में क्या करना चाहिए। तो मैं आपको आज पूरी तरीके से जो कंपनी के जो फंडामेंटल्स है, जो कंपनी के लिए इंपॉर्टेंट थिंग्स है देखने के लिए हमें लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि जो Ashok Leyland का जो टारगेट है देख लेना। आपका टारगेट के बारे में ऐसा बात करूंगा कि जो Ashok Leyland जब फोर्टी फाइव रुपीज़ पर आता है, कभी थर्टी एट रुपीज़ पर आता है, तो ये जो उसकी कभी-कभी उसका जो चार्ट है नीचे आता है, कभी ऊपर जाता है, तो आपको दिखता होगा। इसके लिए मैं आपको क्या बोलता हूँ, जो कंपनी में क्या करना चाहिए, ये जो कैसे लॉन्ग टर्म के लिए क्या करना चाहिए, जो ऐसे शेयर होते हैं उससे जो क्वांटिटी हमारे पास ज़्यादा होना, क्यों आपके पास, आपको यह ध्यान रखिए, कभी भी आपने सुना भी होगा जब मदरसन सुमी, आपने देखा होगा मदरसन सुमी कितने पर चल रहा था, सिक्सटी एट पर, उससे भी कम चल रहा था। तब क्या, कब कभी भी देखिए जितने भी जो शेयर होते हैं, ऑटोमोबाइल चाहिए या कोई भी सेक्टर हो, उसके अंदर क्या करना चाहिए, जब भी उनके जो शेयर के नीचे आ जाए तो आपने क्या करना चाहिए, मोर देन क्वांटिटी उनकी ज़्यादा परचेस कीजिए। क्यों, जितना आपको क्वांटिटी होगा आपके पास उतना बेनिफिट होगा। क्यों, वो भी आगे बताऊंगा, आप देख लेना पूरा वीडियो। जितना भी आपको जैसी भी नॉलेज चाहिए मुझे बता दीजिए, मैं आपको डेली पहले प्रोवाइड करूंगा। सबसे पहले मैं आपका जो भी कमेंट में वीडियो आएगा मैं आपको जो चाहिए वो उसके बारे में ज़रूर, क्योंकि आप ही से तो मेरा यूट्यूब का चैनल चलता है और जो आप है तो ही मैं हूँ, इसलिए मैं आपको जितने भी जब भी आप कमेंट में बताएंगे उससे लेटेस्ट दो आवर के दो घंटे से पहले भी आपको उसका वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, Ashok Leyland के बारे में बात कर रहा था। Ashok Leyland आप सभी को पता ही होगा कि एक इस कंपनी का जो बिजनेस क्या है, बिजनेस मॉडल के लिए भी बात करेंगे, कंपनी की बैलेंस शीट भी पढ़ लेंगे आज, क्योंकि इस शेयर को क्या करना है हमें लॉन्ग टर्म के लिए और हमारे जो पैसे हैं वो दुगने करने के लिए हमें इन्वेस्ट करना है। क्योंकि इसकी प्राइस देख लेना और आगे की प्राइस भी देख लेना। आपको यहाँ पर एक बात याद रखना है कि ऑटो सेक्टर का जो सिचुएशन है वो थोड़ा टाइम लगेगा, टाइम लगेगा, आपके पास टाइम होगा तो ही आप इसमें इन्वेस्ट कीजिए। आपके पास जो, जो मनी है आपको दुगनी भी करनी है, तिगनी भी हो जाएगी, पर आपको जब टाइम लगेगा इसमें। जितने भी इन्वेस्टर हैं, मैं बोलता हूँ ना आपको इसके अंदर क्वांटिटी ज़्यादा परचेस करना और ज़्यादा टाइम के लिए लार्जली आप, मैं तो बोलता हूँ आप ज़्यादा से ज़्यादा दो साल के लिए भी इन्वेस्ट करेंगे तो बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट होगा, रिटर्न भी आपका दुगना और उससे भी ज़्यादा होगा ही, क्योंकि शेयर की प्राइस के जो आपको चार्ट पैटर्न भी आपको दिखा देता हूँ तो आपको पता चल जाएगा। देख लेना आप कंपनी का नाम क्या है, Ashok Leyland, जो ऑटो सेक्टर से, ऑटो सेक्टर से बिजनेस में जो व्हीकल बनाने का, जो भी व्हीकल हो, लार्ज कैप व्हीकल हो, कार्स हो, जो अलग-अलग जो जो टेंपो होते हैं वो अलग अलग जो व्हीकल्स होते हैं, जैसा जो माल ट्रांसपोर्ट करने के, जो गुड्स ट्रांसपोर्ट करने के होते हैं, वो सब कुछ व्हीकल्स Ashok Leyland बनाती है। Ashok Leyland ये ऐसी कोई अभी की स्टार्ट हुई कंपनी नहीं है, सबसे इंडिया में पुरानी कंपनी है। और जो टाटा मोटर्स के बाद में जो ज़्यादा व्हीकल बनाने वाली कंपनी आपने सर्च मार के देख लेना, आपको पता चल जाएगा टाटा मोटर्स के बाद में Ashok Leyland चलती है। नाम कंपनी का आपको छोटा दिखता होगा, बट कंपनी का जो क्रिएशन है और कंपनी की जो व्हीकल है, आपको सभी को पता होगा, गवर्नमेंट की जितनी बसेस बनती है, ये टाटा मोटर्स और Ashok Leyland ये दोनों, दो ही कंपनी को कॉन्ट्रैक्ट मिलता है। आप जितने बड़े बड़े व्हीकल देखते होगे, उसके ऊपर आपने जब भी आप गवर्नमेंट के बसेस देख लेना, उसके ऊपर आपको Ashok Leyland का नाम और लोगो मिल जाएगा। तो ये जितने बिजनेस है अभी, और एक डील भी अनाउंस हुई अभी न्यूज़ पर दिखाई गई नहीं, वो पता नहीं मुझे, बट मैंने रीड की थी और बताता भी हूँ आपको, कम से कम इलेक्ट्रिक बसें का जो ऑर्डर है वो गुजरात से जो इस Ashok Leyland को मिल चुका है। ये भी अभी मार्च अप्रैल के मंथ में अनाउंस होने वाला था, बट उनके जो ये कोरोना वायरस से रिलेटेड सिचुएशन होने से सब कुछ क्रैश हो गया है मार्केट, तो उसका इम्पैक्ट सीधा सीधा ऑटो सेक्टर पे होगा, क्योंकि लोग परचेस करेंगे कौन सी चीज़ें जो खाने पीने की चीज़ें, इनके ऊपर कोई ध्यान देगा नहीं, इसलिए इस इनके ऊपर कोई ध्यान देगा नहीं तो हमें ध्यान देना है और हमें अपॉर्चुनिटी को क्रैक कर लेना है। यहाँ पर देख लेना Ashok Leyland का चार्ट के बारे में बात करेंगे और प्राइस के बारे में। आपको यहाँ पर फर्स्टली मैं एक मंथ का चार्ट क्यों दिखाता हूँ, देख लेना अच्छा खासा कंपनी ने यहाँ पर रिटर्न दिया है। ये रिटर्न इसलिए बता रहा हूँ कि जो जब भी जिसने भी मार्च मंथ में, मार्च के महीने में जब किसने भी उसके सौ दो सौ पे क्वान्टिटी परचेस किए तो उसको पैसे अच्छे खासे बन चुके हैं। देख लेना यहाँ पर सिक्स मंथ का चार्ट में फर्स्टली यहाँ प्राइस देख लेना, पच्चीस रुपये पर ट्रेड कर रहा था। मैं बोल रहा नहीं आप पच्चीस पर खरीदे, आपको यहाँ पर चालीस रुपये पे आपने चालीस रुपये पे भी खरीदा होता तो अच्छा खासा आपको बेनिफिट हो गया था। ये बात बताने की हुए इसका बेनिफिट क्या है आगे बताता हूँ, क्योंकि आपको ये पता चल जाए कि आप लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट करेंगे ना तब आपको पता चलेगा। अब यहाँ पर आप इसका मैक्सिमम चार्ट देख लेना और इसकी हाईएस्ट प्राइस कितनी थी यहाँ पर देख लेना आप, आपको खाली प्राइस ही देख लेना आप कितनी है, जो मैक्सिमम वाले चार्ट की जो प्राइस है सबसे हाई प्राइस कितनी बनाया था इस शेयर ने। मैं आपको यहाँ पर फायर का चार्ट दिखाता हूँ, आप लगभग देख लेना डेढ़ सौ, वन हंड्रेड फिफ्टी के आसपास चलता था शेयर। आप मानिए आपका शेयर जो सौ रुपये को भी चले जाएगा, ऑटोमेटिक जाएगा। अभी तक तो मैं जब से भी इसको फॉलो करता हूँ तब से एटी टू रुपीज़ पर तो चलता ही है, जहाँ वहाँ तक तो गया ही है। तो अभी भी आपके पैसे दुगने होने के लिए आपको अभी भी अपॉर्चुनिटी है, आप इसके ऊपर फोकस कर लेना और आपको चालीस से भी चालीस के आसपास मिले तो आप अच्छा खासा इसके अंदर इंटर कर लेना। ये हो गई बात। अच्छा खासा रिटर्न भी प्रोवाइड करते हैं। मैक्सिमम चार्ट भी दिखाना चाहता हूँ, कंपनी देख लेना आपको कम से कम चालीस चालीस रुपये का यहाँ पर रिटर्न प्रोवाइड करती है। ये बात मैक्सिमम वाली है, इसलिए बता रहा हूँ कि जितने भी इन्वेस्टर है वो लॉन्ग टर्म के लिए चाहते होंगे तो इसमें इन्वेस्ट कीजिए। शॉर्ट टर्म के लिए आपको पैसा कभी भी नहीं बनेगा, क्योंकि इस सेक्टर को अच्छा खासा चलने के लिए टाइम लगेगा ही। यहाँ पर फाइनेंशियल पोजीशन भी आपको अच्छे खासे दिखेगी नहीं, पहले बता देता हूँ, क्योंकि इस सेक्टर में अभी सब कुछ जो इनके कोई प्रोडक्ट सेल नहीं हो रहे, क्योंकि जो कोरोना वायरस से रिलेटेड जो क्राइसिस आ गया है, इसमें क्या कर रहे हैं लोग, खाने पीने की चीज़ें ही खरीद रहे हैं, दूसरे चीज़ों पे कोई इसका फोकस नहीं है, व्हीकल कोई परचेस करेगा नहीं, क्योंकि ये जो व्हीकल्स होते हैं वो ट्रांसपोर्ट के बिजनेस, जब भी आप लोगों के पास जैसे इनकम बढ़ेगी, लोगों के पास ग्रोथ हो जाएगी, ऑटोमेटिकली इसके बिजनेस चल जाएंगे। ऐसा नहीं है कि कभी भी बंद गिर जाएगा। पर कंपनी का यही बात नहीं, स्ट्रांग कंपनी में कोई इंटरनल इशू नहीं है, इनके ऊपर कोई सेबी का गाइडलाइन अनाउंस नहीं हुई, कोई चार्जेस नहीं है, कोई इम्पैक्ट नहीं है, किसी का कोई कोई तरीके, किसी तरीके का कोई भी इनके ऊपर कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं है। तो अच्छी खासी कंपनी है, खाली जो इन्वायरमेंट का इसके ऊपर इफेक्ट हो चुका है, ये आप जान लीजिए। आगे बात करेंगे जो ये जो चार्ट पैटर्न, फाइनेंशियल पोजीशन, इसके बारे में बात कर ले। हमने अब Ashok Leyland के विकीपीडिया पर आपको बिजनेसेस और इंडिया की क्या उसकी वैल्यूएबल है कंपनी, ये बात चल आपको पता होना है। Ashok Leyland is a Indian automobile company headquarter in Chennai, India is it is own by the Hinduja group. Hinduja group की ये कंपनी उनके अंडर चलती है। यहाँ पर आप मेरी बात झूठी होगी तो आपको यहाँ पर स्क्रीन पर देखा होगा रिजल्ट खराब है, वो result quarter by quarter announce होते हैं। यहाँ पर रेवेन्यू देख लेना, उसका रेवेन्यू कभी भी कम नहीं है, जितनी भी इनकम, नेट इनकम सब कुछ मिलियन में बिलियन में दिख रही है आपको स्क्रीन पर। यहाँ पर बॉक्स करके दिखाया हूँ, क्यों? क्योंकि इसकी जो ग्रोथ है अच्छा खासा बिजनेस करती है, व्हीकल से कभी भी जितना भी ट्रांसपोर्ट किया, अब इंडिया इतना डेवलपिंग कंट्री है तो इसमें ग्रोथ होने वाली है कंट्री में। ये जो आगे जो जितने भी इन्वेस्टर होते हैं वो लॉन्ग टर्म की सोच के ही इतना पैसा बनाते हैं। आपको मैं आपको बार बार लॉन्ग टर्म की ये बात क्यों कहता हूँ कि पैसा तभी बनता है। आप वॉरेन बफेट देख लेना, विजय केडिया देख लेना, राकेश झुनझुनवाला देख लेना, कोई भी देख लेना, राधा किशन दमानी देख लेना, रमेश दमानी देखना, जितने भी इन्वेस्टर के नाम आपको गिना दूँ तो उनकी फिलोसफी देख लेना आप, वो पाँच साल से ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं, पाँच ईयर से भी आगे की इन्वेस्टमेंट करते हैं। ये you know ऐसा नहीं करते कि एक मंथ में ले लिए, दो दूसरे मंथ में बेच दिए। इससे ये हमारी सोच छोटी हो गई है और हम इन्वेस्ट करने के लिए छोटा और कम रिटर्न पाने की चाहत रखते हैं, तो हमने लॉन्ग टर्म की इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। Ashok Leyland के आपको यहाँ पर ब्रांड भी दिखाता हूँ, जो प्रोडक्ट है इसके बारे में आपको यहाँ पर पता चल जाए। यहाँ पर देख लेना, ये बसेस आपने पता करा होगा, ये इलेक्ट्रिक बसेस, गवर्नमेंट ने इलेक्ट्रिक बसेस के बारे में अनाउंस किया, कंपनी ने इलेक्ट्रिक बस का भी यहाँ पर प्रोडक्शन चालू कर दिया है। अभी मिलने वाली थी बसेस, बट ये रिएक्शन हो चुकी है इसलिए ऐसा हुआ है। देख लेना यहाँ पर Ashok Leyland, यहाँ पर ई कमेंट, यहाँ पर बसेस, ये जो ये अब गवर्नमेंट की, यहाँ पर आप मुंबई की जो बसेस देखी होगी आपने, ये भी इसकी है। देख लेना गवर्नमेंट से जितने भी कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, तमिलनाडु जितने भी सिटीज़ में चलते हैं, सब कुछ सिटी में देख लेना, ट्रक्स जितने भी आपको जितने व्हीकल मिलेंगे ना वो टाटा और ये दोनों कंपनी के मिलेंगे। और टाटा की प्राइस आपको इतनी महंगी है, देख लेना, अभी वो ट्रेड कर रहा है अस्सी के पास, अस्सी रुपये के पास। आपको ये कम दाम में मिल रहा है, अच्छा खासा शेयर है और अच्छा ही पोजीशन बनाएगा।
यहाँ पर आपको अलग बिजनेसेस भी मिल जाएँगे। यहाँ पर कुछ कुछ यहाँ पर इलेक्ट्रिक बसेस बताया था मैंने आपको, यहाँ पर फोकस, यहाँ पर आप पढ़ लेना, मैं आपको जितनी बातें बता रहा हूँ वो पूरी प्रूफ के साथ है, या आप यहाँ पर ट्रूली बातें है। इलेक्ट्रिक बसेस मैंने आपको बत-, बताया था कि जो कॉन्ट्रैक्ट मिला है उस कंपनी को गुजरात से। ये हो गई इलेक्ट्रिक बसेस की बिजनेस के बारे में, बिजनेस मॉडल। अब यहाँ पर मैं आपको कुछ व्हीकल की इमेजेस दिखाता हूँ। क्यों दिखाना है? क्योंकि जो बिजनेस है और जो चीज़ें हमें देखनी है वो देख लेनी चाहिए, क्योंकि हमें पता चल जाए कि कंपनी के बिजनेसेस ऐसे व्हीकल है गड़िया है, हमें भी पता होना चाहिए कि ये व्हीकल हम भी देखते हैं तो हमें पता चलना चाहिए कि कंपनी के है, हम जिसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं उस कंपनी के हमें हमारे नज़दीक पास ही इसके व्हीकल चलते हैं, अच्छा खासा इसका बिजनेस है। आपने हाईवा ट्रक देखा होगा, हाईवा हाईवा दिख रहा होगा यहाँ पर आपने बहुत सारा जो देखे रहे होगा, Ashok Leyland का हाईवा है, देख लेना। जितने भी पॉपुलर जो कॉन्ट्रैक्टर होते हैं उनके पास ज़्यादा ज़्यादा Ashok Leyland के, टाटा मोटर्स के ही जो व्हीकल्स होते हैं, बड़े बड़े व्हीकल का, जेसीबी, जितने भी व्हीकल्स यूज़ होते हैं वो सबका प्रोडक्शन ये Ashok Leyland टाटा मोटर्स करती है। बट आप Ashok Leyland के बारे में बात करेंगे, Ashok Leyland ही आपके लिए बेस्ट होगी इंटर करने के लिए। आगे बात करेंगे, मैं आपको बैलेंस शीट दिखाना चाहता हूँ इस कंपनी की। बैलेंस शीट क्यों दिखाना है? यहाँ से ये पता चले कि आपको ये ट्रस्टेबल कंपनी है। क्यों? कंपनी के जो ग्रोथ है, रिजर्व फंड और सरप्लस देख लेना, ईयर बाय ईयर बढ़ता है, क्योंकि कंपनी की जब भी प्रॉफिट होता है तभी तो रिजर्व फंड जमेगा ना। तो ये बात जान लेना कि कंपनी के पास प्रॉफिट ईयर बाय ईयर बढ़ता है। यहाँ पर देख लेना, यहाँ पर क्या रिजर्व था फाइव थाउजेंड, यहाँ पर फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड, यहाँ पर सेवन थाउजेंड के आसपास है, यहाँ पर एट हंड्रेड के भी ऊपर। तो ये आगे आगे रिजर्व फंड बढ़ रहा है, मीन्स इसका प्रॉफिट क्या है, यहाँ से क्या पता चलता है कंपनी की जो ग्रोथ है ईयर बाय ईयर अच्छी खासी हो रही है। यही बात नहीं है, कंपनी स्ट्रॉन्गेस्ट कंपनी है, अच्छा खासा बिजनेस करती है, कोई ऐसी छोटी कंपनी नहीं है। मार्केट कैप भी देख लेना चाहते हो तो आप गूगल पर सर्च मार के देख लेना, अच्छा खासा मार्केट कैप है और कंपनी के शेयर भी करोड़ों में है, करोड़ों में अवेलेबल। यहाँ पर लॉन्ग टर्म की बोरोइंग देख लेना, कितना कर्जा है इसके पास, खाली कितना है, तीन सौ करोड़ का, खाली तीन सौ करोड़। और जितने भी आपको यहाँ पर रिजर्व फंड है देख लेना, आठ हज़ार करोड़ से ज़्यादा इस कंपनी का रिजर्व फंड है। यही बात नहीं, आगे आप यहाँ पर short for short term borrowing में जो उधार ले वाला है ये भी क्या है, सौ करोड़। कंपनी के इतने तो बहुत सारे शेयर ही है कंपनी के पास, असेट है इतनी सारी, टोटल असेट देख लेना, लाइबिलिटी देख लेना, जितनी बातें बता रहा हूँ देख लेना। इंटेंजिबल असेट कितने हैं, चार हज़ार से ज़्यादा इंटेंजिबल, टेंजिबल असेट इनके पास कितनी सारी है। टेंजिबल मीन्स जो दिखाई देती है वो असेट्स, और इंटेंजिबल मीन्स ऐसे जो चीज़ें होती है जैसे कि इंटेंजिबल गुडविल होता है, कुछ ऐसी बातें होती है उनकी जो वो इंटेंजिबल दिखाई नहीं देती वाली असेट्स होती है। यही बात नहीं, कंपनी के पास अच्छा खासा करंट इन्वेस्टमेंट अमाउंट भी है। यहाँ पर आपको शॉर्ट टर्म लोन भी दिख जाएगी कंपनी के पास कितना है, असेट अच्छे खासे कंपनी के, सब कुछ जितने भी आपको क्राइटेरिया चाहिए कंपनी में देखने के लिए, जो इंपॉर्टेंट बातें होती है। मैं तो बार बार रिजर्व फंड देखने कहता हूँ, क्योंकि रिजर्व फंड ऐसा रामबाण इलाज है जो कंपनी को देखने के लिए खाली एक ही दिखा देता है कि कंपनी किस तरीके से परफॉर्म कर रही है। कंपनी के और हम यहाँ पर रिजल्ट के साथ साथ हम यहाँ पर कंपनी के जो कारपोरेट एक्शन देख लेनी चाहिए, कंपनी डिविडेंड देती है नहीं देती, कंपनी की जो पोजीशन कैसी है, डिविडेंड के बारे में भी कंपनी कभी दूर नहीं रही, कंपनी डिविडेंड भी अच्छा खासा प्रोवाइड करती है शेयर होल्डर को। आपको यहाँ पर डिविडेंड के बारे में कभी देखना भी हो तो आपको मैं आपको एन एस सी की वेबसाइट पर आपको डिविडेंड के बारे में यहाँ पर Ashok Leyland के बारे में बताता हूँ। और जो आज की कंडीशन है, आज मंडे मंडे के बाद में जो मंगलवार है, आज मंगलवार की जो पोजीशन देख लेना आप कितना खास, और इसका हाई देख लेना 2019 की बात है, यहाँ पर कितना 95 के आसपास चल रहा था। मैं इसलिए बोल रहा हूँ ये हाई आग, आगे ही तोड़ेगा, चलेगा ही। डिलीवरी देख लेना है, करोड़ों में डिलीवरी, चार चार करोड़ दस लाख करोड़ ये जो इसकी डिलीवरी उठाई गई। यहाँ पर होल्ड कितने गए, एक करोड़ छिहत्तर लाख शेयर यहाँ पर होल्ड किए। देख लेना है फोर्टी थ्री परसेंट की यहाँ पर कंपनी की जो ट्रेड हो चुकी है पूरे दिन में, आज की बात खाली आज की। और वैल्यू क्या थी इसकी, परचेस सेल बाय की पूरी वैल्यू देख लेना। यहाँ पर खाली सेल कितनी हो गई तो यहाँ पर क्वांटिटी दिख जाएगी कितनी हो गई, और बाइंग की क्वांटिटी यहाँ पर दिखाते नहीं है क्योंकि वो करेक्शन करने का बाकी रहता है। यहाँ पर कंपनी के जो इनकम साइड में देख लेना, यहाँ पर फाइनेंशियल पोजीशन में अच्छा खासा पता चल जाएगा। और कंपनी की जो प्रमोटर होल्डिंग है वो भी अच्छी खासी प्रमोटर के पास 51% प्रमोटर के पास ही होल्डिंग है इस कंपनी के। और यहाँ पर शेयर की देखने लायक खाली टेन परसेंट से भी कम यहाँ पर गिरवी रखी है। मैं आपको बार बार कहता हूँ पच्चीस परसेंट हो गए ना तो मैं ही नहीं बताऊँगा किस कंपनी में इन्वेस्ट कीजिए। और आपको बात इसलिए इन्वेस्ट करने के लिए बता रहा हूँ, लॉन्ग टर्म के लिए कोई झटपट पैसा कमाना चाहता है तो उसके लिए एक शेयर नहीं है और एक कंपनी नहीं है। और ख़ुद के बेसिस पे भी ट्राई करना चाहिए। और आपको जितने भी कोई कंपनी के बारे में पता करना हो या आपको यहाँ पर कंपनी के बारे में कुछ मालूम करना है तो मुझे बताइए। आपको जी जो भी N S C B S C कुछ भी कोई भी शेयर कंपनी इंडेक्स का के बारे में मालूम करना हो तो मुझे कमेंट में बता के बताइए, मैं आपको ज़रूर बताते जाऊँगा। शेयर हो कोई बिजनेस हो उसके मॉडल के बारे में पूछना मैं आपको ज़रूर प्रोवाइड करूँगा। ऐसे ही साथ बनाइए और सब्सक्राइब कीजिए भाई, फ्री है और आपको फ्री में ही अच्छी खासी नॉलेज यहाँ पर मिल जाएगी। तो इस चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिए और वॉचिंग करने के लिए थैंक यू अगेन एक थैंक यू सो मच.